हेलो गाइस, आज हम बात करने जा रहे हैं प्राइवेसी प्रोटेक्शन सेटिंग के बारे में। इस सेटिंग की ज़रूरत हमें कहीं ना कहीं पड़ जाती है, क्योंकि इस सेटिंग के बिना हम किसी भी ऐप को कोई परमिशन नहीं दे सकते, तो इसीलिए हमें इस सेटिंग के बारे में पता होना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर हम सेटिंग पर क्लिक करते हैं। इसके बाद में हम नीचे जाते हैं। यह प्राइवेसी प्रोटेक्शन, प्राइवेसी प्रोटेक्शन पर हम क्लिक करते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं प्राइवेसी प्रोटेक्शन सेंसिटिव एक्शंस, यहाँ पर सभी परमिशंस दी गई हैं, जैसे कि location, contacts, call logs, microphone. इसके बाद में हम ऑल परमिशंस पर क्लिक करते हैं। यहाँ पर इतनी सारी, यहाँ पर ये सभी परमिशंस दी गई हैं। Body sensors permission, calendar permissions, call logs, camera, contacts, location, microphone, physical activity, SMS, ये सभी परमिशंस हैं। स्टोरेज, टेलीफोन, एडिशनल परमिशंस। यहाँ पर हमें यह देखना है कि ये परमिशंस हमने कौन-कौन से ऐप को दे रखी हैं। तो हम यहाँ पर बॉडी सेंसर पर क्लिक करते हैं। आप देख सकते हैं इसको मैंने कोई भी परमिशन नहीं दी है क्योंकि इसकी हमें ज़रूरत नहीं पड़ती। बैक जाते हैं। इसके बाद आप देख सकते हैं कि कैलेंडर, यहाँ पर कैलेंडर पर क्लिक करते हैं। यहाँ पर मैंने कैलेंडर को कुछ परमिशंस दे के रखी हैं, जैसे कि मैंने जीमेल को और गूगल को और कैलेंडर को, इन्हें मैंने कुछ परमिशंस दे के रखी क्योंकि इन्हें, क्योंकि इनकी कहीं ना कहीं हमें ज़रूरत पड़ जाती है। क्योंकि गूगल में कैलेंडर की कहीं ना कहीं ज़रूरत पड़ जाती है, जीमेल में भी कैलेंडर की ज़रूरत पड़ जाती है, तो इसीलिए मैंने इसे दो तीन परमिशन दे के रखी हैं। आप भी अपने अकॉर्डिंग कोई भी परमिशन दे सकते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं कैमरा, यहाँ पर हम कैमरे पर क्लिक करते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने कैमरे को बहुत सारी परमिशन दे के रखी है, क्यों, क्योंकि कैमरे की हमें कहीं ना कहीं ज़रूरत पड़ी जाती है। क्योंकि हम इंस्टाग्राम पे वीडियो बना रहे हैं तो वहाँ पर हमें कैमरे की ज़रूरत पड़ती है। फ़ोन की अब फ़ोन पे से किसी को पैसे ट्रांसफ़र कर रहे हैं तो वहाँ पर भी हमें कैमरे की ज़रूरत पड़ती है। स्कैनर में भी हमें कैमरे की ज़रूरत पड़ती है को, इसलिए मैंने इतने सारे ऐपों को इसकी परमिशन दे के रखी। यहाँ पर आप देख सकते हैं माइक्रोफोन, माइक्रोफोन की भी ज़रूरत हमें, हमें बहुत सारे ऐपों में पड़ती है, तो इसीलिए माइक्रोफोन फ़ोन की परमिशन हमें दे देनी चाहिए। पर स्पेशल परमिशन, इस पर हम क्लिक करते हैं। इसमें बहुत सारी परमिशंस दी गई हैं, जैसे battery optimisation, device admin apps, ऐसी बहुत सारी इसमें परमिशंस दी गई हैं। बट इसमें हम इन परमिशंस को यूज नहीं करते क्योंकि ये हमारे कोई काम की नहीं है। इसमें बैटरी ऑप्टिमाइजेशन, ये परमिशन हमारे काम की परमिशन, अदर परमिशंस, इस पर हम क्लिक करते हैं।
अदर परमिशंस में ऐसी बहुत सारी जो परमिशंस हैं जिन्हें भी हम यूज नहीं करते, ऐसी ये परमिशन भी हमारे कोई काम की नहीं है। इसके बाद में जी हाई रिस्क परमिशन, यह परमिशन एक ऐसी परमिशन है, इसे यदि हम अलाउ करते हैं तो हमारा फ़ोन हैक हो सकता है और हमारे हमारे फ़ोन में वायरस आ सकते हैं हमारे, तो इसलिए ये थोड़ा डेंजर परमिशन है। इस परमिशन को हमें किसी भी ऐप को नहीं देना है क्योंकि इससे हमारा फ़ोन ख़राब हो सकता है। इसके बाद में है प्राइवेसी पॉलिसी। प्राइवेसी पॉलिसी में यह बताया गया है कि हमें कौन सी परमिशंस अलाउ करना चाहिए, परमिशंस क्या है और हमें कौन सी कौन सी एप्लीकेशन को परमिशन देना चाहिए, कौन सी एप्लीकेशन को परमिशन नहीं देना चाहिए, यह प्राइवेसी परमिशंस में बताया गया है। यहाँ पे आप चाहे तो इस पर क्लिक करके आप पढ़ सकते हैं।